हेलो एवरिवन मी दीप्ती शर्मा वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल गाइड आज में रेसेपी लेकर आई हूँ इस्टफ शिम्ला मेज तो गाइड आप लोग मेरे वीडियो में मेरे साथ बने रहें और देखते हैं हम यह सिम्ला मेज कहते बनाते हैं इस दिया हमने 4 सब्सक्राइब कर लिए हैं यह में मैस इनको कर लिया है अब इसमें सारे मसाले मिलाएंगे और शिम्ला मेज की बहुत ही जादा टेस्टी स्टफिंग तयार कर लेंगे हमने इसमें नमग स्वाद अनुसार हरा दुनिया रैड चिली और गरम मसाला सूखा धनिया पॉडर सब्सक्राइब कर लिया है यह हमारी स्टफिंग ड्रेटी हो चुकी है अब हम यहां शिम्ला मेज को कट कर लेंगे शिम्ला मेज को हम सर्किल शेप में कट कर रहे हैं अब हम अपने हाथ पर ऑईल लगा कर अपनी शिम्ला मेज की स्टफिंग कर लेंगे कर दागो कर दो कर दो सब्सक्राओेब कर दो हमारी पुटी है अब हां एंगे शुटी ही ही है इस स्टुफिंग के बाद अब हम शिम्ला मिल्च को जो ये भर्वा शिम्ला मिल्च है इनको एक तवे पर सेखने के लिए रख देंगे इनको दोनों साइट से शेख लेंगे कि ये लगबर्ण इस साइट से तीख चुक है अब हम इसको पलत कर सेखेंगे अब हम अपने ग्रेवी तैयार कर लेंगे विवे में हमें और यह हमने तोड़ा ता बीदा है और यह वन्ला पेस्ट नहींड़ा दाला है में तोमेटो चूट नालेंगे तो इसमें हम साड़ी जूटो टालेंगे और इसमें आयए मज़क्टा प्योरी नालेंगे अपना नमक आला है में अमचूर डाला है ड्राइ मैंगो पॉर्डर गरम नाल आ क्या अभी तोरी आधी टया है जो कि ऊड़ने लगे तब ही हमें इसमें थी डाल ये और अच्छे पे पकाने के बाद नहीं के बाद हमने थोड़ा साथ फो पकाया है और इसमें तू कप पानी डाल दिया है ये हमारी डयार हो ऊच्छी है बहुती अच्छी ग्रेवी बनती है ऐसे गाइद आप लोग भी उसके ग्रेवी को ट्राई कर सकते हैं अब हम सर्व करने के लिए ये रेडी हो चुकी है जो हमने शिम्ला मेज को अच्छे से तवे पर सेखा था उसको प्लेट में रखेंगे उसके उपर ग्रेवी डाल देंग और सर्व कर देंगे आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें एन मेरे चैनल सब्सक्राइब करें बाई